परिषदीय विद्यालयों से जुड़े नवाचार, गतिविधियों, निष्ठा प्रशिक्षण, दीक्षा ऐप आदि से संबंधित सभी जानकारियों के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Hello friends, welcome back to my channel. Friends, मैं हूं डॉक्टर सोनिया सिंह और आप देख रहे हैं मेरा channel mass the creative king. Friends, आप बेसिक शिक्षा विभाग के सभी शिक्षकों को ऑनलाइन e लर्निंग passbook बनानी होगी। मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था और आज मैं आपको बताऊंगी कि ये e लर्निंग passbook आप कैसे बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम प्ले स्टोर पर जाएंगे। मैंने प्ले स्टोर ऑन कर लिया है और इस पर अब हमें दीक्षा ऐप खोलना है। दीक्षा ऐप पर एक अपडेट का ऑप्शन आएगा। फ्रेंड्स, मैं आपको दिखा रही हूँ। फ्रेंड्स, मैं दीक्षा ऐप ओपन कर चुकी हूँ और मैंने पहले ही इसे अपडेट कर लिया है, इसलिए मेरे फ़ोन में अपडेट का ऑप्शन नहीं आ रहा है। आपके फ़ोन में अपडेट का ऑप्शन ज़रूर आएगा, तो हम इसे अपडेट कर लेंगे। जब हमारा दीक्षा ऐप अपडेट हो जाएगा फ्रेंड्स, तो उसके बाद हमें दीक्षा ऐप ओपन करना है। फ्रेंड्स, मैं दीक्षा ऐप को ओपन कर चुकी हूँ और ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि आप कहाँ पर जाकर इसे ओपन करेंगे। इसमें स्क्रीन पर प्रोफाइल शो हो रही है, तो हम इसे प्रोफाइल को ओपन करेंगे। देखिए, मैं प्रोफाइल ओपन कर चुकी हूँ। फ्रेंड्स, अब इसमें माई लर्निंग्स 106 शो हो रहे हैं। उसके बाद लर्नर passbook मैं आपको दिखा रही हूँ। लर्नर passbook में मेरी नो ट्रेनिंग शो हो रही है और सामने आप देख सकते हैं सर्टिफिकेट भी शो हो रहे हैं। इसमें निष्ठा ट्रेनिंग्स के मॉड्यूल्स हैं, कला समेकित शिक्षा, पाठ्यचर्या व समावेशी शिक्षा, ये सब शो हो रहे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मेरी e लर्निंग passbook खुल चुकी है। आप भी अपने फ़ोन में इसे ओपन करके देखिए। और फ्रेंड्स, ये लर्निंग passbook सभी को बनानी है। इसमें जितने भी हम दीक्षा ऐप पर ट्रेनिंग करेंगे और जो भी हम दीक्षा ऐप पर कोर्स चलाएंगे या बच्चों के जितने भी लेसन हम ओपन करेंगे, जो भी हम देखेंगे इसमें, वो सब यहाँ पर शो होगा। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो। आपको वीडियो कैसी लगी बताइएगा, कमेंट्स कीजिए। अगर वीडियो लाइक कर, लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.